मसकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट अंगल पर मैं हूँ आपका दोस्त शुभा मिश्रा तो न्यूजिलेंड और बांगलादेश की बीच दो मैचों की टेस्ट सिरीज का पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा एक जनवरी से पाच जनवरी 2022 के बीच मौंट मौंगनुई के बे ओवल मैदान में इंडियन टाइम के हिसाब से सुभा के साड़े तीन बजे से तो आज की इस वीडियो में पहले टेस्ट मैच के लिए मौंट मौंगनुई बे ओवल की पिच रिपोर्ट का complete analysis करने वाला हूँ जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि इस मैदान के ground records क्या है और इस मैदान पर दोनों कप्तान को toss जीत कर पहले क्या करना चाहिए वहीं पर दोस्तों बे ओवल के मैदान पर कौन से बॉलर्स ज़्यादा effective साबित होते हैं spinners या fast ballers और किसको आपको अपनी fantasy 11 में लेना चाहिए वहीं पर दोस्तों इस test match के लिए weather report किया है और इस मुकाबले में दोनों टीमें किस playing 11 के साथ मैदान में उतरने वाली है और वीडियो के अंत में मैं अपने इस पहले test match की win prediction भी देने वाला हूँ तो overall ये वीडियो बहुत ही सदा interesting और informative होने वाली है लगातार मिलती रहे दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस पहले test match के लिए मौन्ट मोंगनोई की weather report के बारे में तो यहाँ पर आप सब के लिए good news है क्योंकि मौन्ट मोंगनोई की weather है वो day 1 to day 5 काफी ज़ाधा अच्छी forecast की गई है जहाँ पर बारिश की अशंका बिल्कुल भी नहीं है और आपको पाचो दिन पूरा मुकाबला देखने को मिल सकता है जहाँ पर आपको अगर मैं day wise temperatures बताऊं तो day 1 का जो maximum temperature है वो 27 degrees Celsius forecast किया गया है और उस दिन आपको mostly sunny conditions देखने को मिलेंगी इसके अलावा दोस्तों दूसरे दिन का जो maximum temperature है वो 24 degrees Celsius forecast किया गया है और इस दिन भी बारिश की अशंका बिल्कुल भी नहीं है और आपको partly sunny conditions देखने को मिल सकती है इसके अलावा तीसरे दिन का जो maximum temperature है वो 25 degrees Celsius forecast किया गया है और इस दिन भी बारिश की संभावना बिल्कुल भी नहीं है इसके अलावा चौथे दिन की बात करें तो यहां भी maximum temperature 25 degrees Celsius रहने वाला है और इस दिन भी आपको partly sunny और partly cloudy conditions देखने को मिल सकती है और बारिश की अशंका बिल्कुल भी नहीं है वहीं पर पांचवे और आखरे दिन जो maximum temperature है वो 25 degrees Celsius forecast किया गया है और यहां पर दोस्तों यह बताया चाहरा है कि पांचवे आखरे दिन के first session में यानि कि morning session में आपको थोड़े बहुत passing shower देखने को मिल सकता है लेकिन इसके अलावा पूरा दिन साफ रहेगा और आपको पूरा खेल देखने को मिलने वाला है तो overall अगर मैं आपको temperature या बताओं या फिर पूरी weather report बताओं तो काफी सता अच्छी रहने वाली है इस test match के दौरान और यह संभाबना है कि आपको 5 दिन पूरा खेल देखने को मिलने वाला है अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस पहले test match के लिए Mount Monganui Bay Oval की bitch report के बारे में तो अगर हम सबसे पहले ground records की बात कर ले तो इस मैदान पर अभी तक सिफ दो ही test matches खेले गए हैं जहां पर पहले बल्ले बाजी करने वाली team ने एक मुकाबला जीता है कि पहली पारी दोनों teamों के लिए बहुत ज़्यादा crucial होती है और जो team भी पहली innings में बढ़त बना लीती है अंत में जाकर match वो ही जीतती है तो मुझे लगता है कि दोनों teamों के लिए यहां पर पहली पारी बहुत ज़्यादा important होने वाली है और toss कोई ज़्यादा महत्व इस मुकाबले में नहीं रखेगा अगर आप पहले बल्ले बाजी करो या अगर आप पहले गेंद बाजी करो आप पहली innings में अगर आप बल्ले बाजी करो तो कोशिश होगी कि एक बड़ा score बनाया जाए 400 या इस से उपर runs का इसके अलाबा आप पहले innings में गेंद बाजी करो तो ये कोशिश करनी होगी कि opposition टीम को 200 या 300 रंद के आसपास रोका जाए तो मुझे लगता है कि यही प्रकार की रणनीती दोनों ट्मों अपनाने वाली है इस मुकाबले में भी इसके अलाबा गर हम इस मैच के इस मैदान के average scores की बात कर लें तो जो average first innings score है वो 392 है इसके अलाबा जो average second innings score है वो first innings से भी जादा है 427 है वही पर जो average third innings score है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है 188 इसके अलाबा average fourth innings score जो है वो 271 का है तो दोस्तों आप फर्स इनिंग्स और सेकेंड इनिंग्स के एवरेज स्कोर से देख रहे हो कि इस मैदान पर अभी तक दोनों मुकाबलों में बड़े स्कोर बने हैं स्कोर हो जाता है इसके अलावा गर हम फर्स इनिंग्स की बात करें तो ये सब कॉंटिनेंट और एशियन पिचेस की तरह नहीं होती है नुजलेंड की पिचेस जहाँ पर आपको बहुत ज़दा टर्न देखने को मिले या फर्स इनिंग्स में बहुत ज़दा मुश्किल हो जा और अगर देखा जाए तो काफी ज़दा अच्छी पिच रहती है बल्ले बाजी के लिए भी और यहाँ पर अगर आप इनिशल फेस जो तेज गिन बाजी का होता है वो उसको निकाल देते हैं और सेट हो जाते हैं तो फिर इस पिच पर बड़ा स्कोर भी बनाया जा सकता है इसके अलावा मातर 11 विकेट सी स्पिनर्स को मिले हैं तो यह आकड़े आपके सामने एक बार फिर से पूरी तरीके से स्पष्ट कर देते हैं कि इस मैदान पर तेज गिन बाजो का ही दबदबा रहता है और तेज गिन बाजो के लिए ये पिच काफी ज़दा मददगार होता है और इसलिए अगर मैं आपको सेजेशन दू तो मेरा सेजेशन तो यही रहेगा कि आप दोनों टीमों के जो फास बॉलर से उनको आप अपनी प्लेंग 11 में जरूर रखेगा फिर चाहे वो लेक्ट आम फास बॉलर सो या राइट आम फास बॉलर सो क्योंकि दोनों ही तरीके के फास बॉलर्स को इस मैदान पर बहुत ज़ाधा मदद मिलती है वहिए अगर सेजेशन दू और आप अगर आफेस घाटेक के साहथ वा बाद कर दोनो की यापन प्र प्रेडिक्टेट प्रेंग 11 के बारे सबसे पहले New Zealand team की predicted playing 11 के बारे में बात करें तो आपको New Zealand की playing 11 कुछ इस प्रकार के नजर आ सकती है opening करते हुए आपको नजर आ सकते हैं Captain Tom Latham के साथ Will Young इसके लावा number 3 पर आ सकते हैं Devon Conway, number 4 पर Ross Taylor number 5 पर Henry Nichols, number 6 पर Wicket Keeper Tom Blundle, number 7 number 6 पर Darryl Mitchell या फिर रचिन रविंद्र में से कोई एक खेल सकता है इसके लावा number 8 पर Kyle Jemison, number 9 पर Tim Saudi, number 10 पर Neil Wagner और number 11 पर Trent Bolt खेलने वाले हैं वही अगर हम बात कर लें Bangladesh team की predicted playing 11 के बारे में तो Bangladesh की playing 11 आपको इस मुकाबले में कुछ इस प्रकार के नजर आ सकती है उपनी करते वह आपको नजर आएंगे शादमान इसलाम, उनके साथ मेहमूदुल हसन जॉय, number 3 पर आ सकते हैं इस पहले टेस्ट मैच के लिए मेरी अपनी win prediction के बारे में कि मुझे क्या लगता है कौन सी team ये पहला टेस्ट मैच जीतने वाली है तो दोस्तों New Zealand और Bangladesh की बीच अभी तक test cricket इतिहास में टोटल 15 बार आमना सामना हुआ है जहाँ पर New Zealand की team ने 12 test matches जीते हैं जबकि 3 test matches draw पे समापत हुए है और Bangladesh की team एक test match भी नहीं जीत पाई है तो completely dominate किया है New Zealand ने Bangladesh के उपर test cricket में इसके लावा जो New Zealand में matches हुए है उनकी बात कर लें तो यहाँ पर भी पूरी तरीके से dominate किया है New Zealand ने 9 matches हुए है और सभी 9 matches New Zealand नहीं जीते हैं तो साफ तोर पे आप देख रहे हैं कि test cricket में New Zealand का पलड़ा बांगलादेश के उपर बहुत ही ज़्यादा भारी है और बड़ी चुनोर्टी होगी बांगलादेश के सामने अगर उनको New Zealand को New Zealand में हाराना है तो इसके लावा अगर हम पिछले 5 matches के records की बात कर लें तो जो New Zealand ने अपने पिछले 5 मुकाबले खेले हैं उसमें से 2 मुकाबले ड्रॉ की हैं इसके लावा दो मुकाबले जीते हैं और एक में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था महीं पर बांगलादेश की टीम ने अपने पिछले 5 मुकाबलों में से 3 मुकाबले हा रहे हैं जबकि मात्र एक मैच जीता है और एक उन्होंने ट्रॉ किया था तो रिसेंट परफॉर्मेंस भी अगर आप देखा जाए दोनों टीमों की तो यहाँ पर बांगलादेश की जो फॉर्म है वो बहुत ज़्यादा खराब है इसके लावा न्यूजिलेंड की टीम वर्ल्टेस चैंपेंशिप का फाइनल जीती थी हो और डबलो टीसी की करेंट चैंपियन भी है तो इसका भी उनको एक confidence मिला हुआ है और अपने वो घर पे भी खेल रहे हैं तो उसका तो हमेशा से home advantage मिलता ही है और न्यूजिलेंड की टीम अपने घर पे बहुत ही ज़्यादा strong टीम है कोई भी टीम उनको महाँ पर हराना किसी भी टीम के लिए बहुती बड़ी चुनोती रहती है इसलिए यहाँ पर बांगलादेश के लिए यह एक बहुत फिर से बहुती ज़्यादा मुश्किल काम होने वाला है इसलिए दोस्तों सारे records को देखते हुए और सारी चीज़ों को देखते हुए तो मुझे लगता है कि न्यूजिलेंड का पलड़ा यहाँ पर बहुत ज़्यादा फारी है बांगलादेश के ऊपर इसलिए मेरे इस मुकाबले की जो विन परडिक्शन है वो न्यूजिलेंड की टीम के साथ ही जाने वाली है फ्रेंड्स ये तो बात होगे मेरी अपने विन परडिक्शन की आपको क्या लगता है कि किस टीम की प्लेंग 11 ज्यादा मजबूत लग रही है और कौन सी टीम ये पहला टेस्ट मैच चीतने वाली है आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता है